हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्त काल में स्तूप एवं गुहा स्थापत्य कला के बारे में अध्ययन करेंगे। और इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको गुप्तकालीन चित्रकला, गुप्तकालीन मंदिरों के बारे में और गुप्तकालीन जो शासक हैं उनके बारे में अच्छे से आपको वीडियो में बताया था। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और गुप्त काल में हमारे इन गुप्त काल से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं गुप्त काल में स्तूप तथा गुहा स्थापत्य कला। स्तूप का शाब्दिक अर्थ ढेर होता है। यह एक गोल टीले के आकार की संरचना है जिसका प्रयोग पवित्र बौद्ध अवशेषों को रखने के लिए किया जाता है। गुप्त काल में ऐसे स्तूपों का विकास काफी किया गया था, ठीक है। मंदिरों के अलावा दो बौद्ध स्तूपों, सारनाथ का धमेख स्तूप तथा राजगृह स्थित जरासंघ की बैठक का निर्माण गुप्त सम्राटों के काल में ही हुआ माना जाता है। धमेख स्तूप 128 फुट ऊंचा है जिसका निर्माण बिना किसी चबूतरे के समतल धरातल पर किया गया है। इसके चारों कोनों पर बौद्ध मूर्तियां रखने के लिए ताक बनाए गए हैं। स्तूप पर बना लता पत्र काफी प्रशंसित प्रसिद्ध प्रशंसित हुआ है तथा इस पर बनी हुई ज्यामितीय आकृतियां भी उल्लेखनीय हैं। सिंध क्षेत्र स्थित मीरपुर खास स्तूप का निर्माण प्रारंभिक गुप्त काल में करवाया गया था। इसमें तीन छोटे चैत्य बने हैं। केंद्रीय केंद्रीय चैत्य में ईंटों की मेहरबान मेहराब बनाई गई है। इसकी उत्कीर्ण तथा अलंकृत ईंटों एवं मिट्टी की बनी बुद्ध मूर्तियां गुप्तकालीन मृद भांड कला की सुंदर उदाहरण हैं। नरसिंह गुप्त बालादित्य ने नालंदा में बुद्ध का एक भव्य मंदिर बनवाया था जो 300 फीट ऊंचा था। बाद के चीनी यात्रियों ने इसकी प्रशंसा की। पांचवी सदी के मंदिरों में बोधगया के मंदिर का भी उल्लेख किया जा सकता है। इसके गर्भगृह में बुद्ध की विशाल प्रतिमा भूमि स्पर्श मुद्रा में आसीन है। मुख्य प्रवेश द्वार पूर्व की ओर है। इसके पास सीढ़ियां बनी हैं जिनसे पहली मंजिल पर पहुंचा जा सकता है। वहां एक चौड़ा खुला स्थान है। मंदिर में कोई वातायन या गवा गवाक्ष नहीं है। इस प्रकार इसकी योजना अपने आप में विलक्षण है। गुहा स्थापत्य, तो गुहा स्थापत्य का भी विकास गुप्त युग में हुआ। ये दो प्रकार की हैं, ब्राह्मण तथा बौद्ध। विदिशा के पास उदयगिरी की कुछ गुफाओं का निर्माण इस युग में करवाया गया है। यहाँ की गुफाएं भागवत तथा शैव धर्मों से संबंधित है। उदयगिरी पहाड़ी से चंद्रगुप्त सेकंड के विदेश सचिव वीरसेन का एक लेख मिलता है जिससे विदित होता है कि उसने यहाँ एक शैव गुफा का निर्माण भगवान विष्णु के सम्मान में करवाया गया था।
उदयगिरी की गुफाएँ पूर्णतया उत्कीर्ण नहीं हैं तथा खुदाई तथा पत्थर जोड़कर उन्हें निर्मित किया गया था। उदयगिरी की गुफाओं को मिथ्या गुफा भी संज्ञा भी दी गई है। इन गुफाओं में चौकोर तथा सादे गर्भगृह बने हैं, जिनके सामने की ओर स्तंभों पर टिके हुए छोटे मंडप हैं। गुहा के द्वार स्तंभों को नदी देवताओं तथा द्वारपालों की मूर्तियों से अलंकृत किया गया है। बौद्ध गुहा मंदिर भी गुप्त काल में ही बनाए गए थे, जिनमें अजंता तथा बाघ पहाड़ी में खोदी गई गुफाओं का उल्लेख किया जा सकता है। अजंता में कुल उनतीस गुफाएँ हैं, जिनमें चार चैत्यगृह तथा शेष विहार हैं। इनका निर्माण ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से लेकर सातवीं शताब्दी ईस्वी तक किया गया था। इनमें प्रारंभिक गुफाएँ हीनयान तथा बाद की महायान संप्रदाय से संबंधित हैं। तीन गुफाएँ सोलहवीं गुफा, सत्रहवीं और उन्नीसवीं गुफा ये गुप्तकालीन मानी जाती हैं। इनमें सोलहवीं, सत्रहवीं गुफाएँ विहार तथा उन्नीसवीं चैत्य हैं। सोलहवीं तथा सत्रहवीं गुफाओं का उत्कीर्ण पांचवीं शताब्दी के अंतिम चरण में वाकाटक नरेश हरिषेण के एक मंत्री तथा सामंत ने करवाया था। सोलहवीं गुफा अजंता के विहारों में सबसे सुंदर गुफा है। इसके मंडप में बीस स्तंभ हैं तथा यह तथा यह चौदह वर्ग फीट के आकार में बनी है। गर्भगृह वर्गाकार है, जिसमें बुद्ध की विशालकाय मूर्ति प्रलंब पाद मुद्रा अर्थात पैर लटकाए हुए में बनी है। गुहा स्तंभों की विभिन्नता दर्शनीय है, क्योंकि किन्हीं दो में समानता नहीं है। सत्रहवीं गुफा की आकार प्रकार में सोलहवीं जैसी ही, सो जो सत्रहवीं गुफा वह भी आकार प्रकार में सोलहवीं गुफा के जैसी ही है। बरामदे की दीवारों पर चित्रित भाव चक्कर अर्थात जीवन चक्कर के कारण पहले इसे राशि चक्कर गुफा कहा जाता है, कहा जाता था। इसमें सर्वाधिक भित्ति चित्र सुरक्षित हैं। उन्नीसवीं गुहा का एक चैत्य है, जिसमें पूर्ववर्ती चैत्यों की भांति गर्भगृह, गलियारा एवं स्तंभ बने हुए हैं। इसमें मुख्य भाग को सजाने के लिए काष्ठ का प्रयोग नहीं किया गया है। प्रवेश द्वार की चिपटी छत चार स्तंभों पर टिकी है तथा ऊपर बड़े आकार का चैत्य गवाक्ष बना है। शैलकृत स्तूप में ऊँचा बेलनाकार अंड है, जिसके ऊपर गोल गुंबद, हर्मिका तथा तीन छत्र हैं। भित्ति स्तंभों के बीच बुद्ध की मूर्तियाँ खड़ी अथवा आसीन मुद्रा में बनी हुई हैं। साथ ही साथ यक्ष, नाग दंपति, सालभंजिका, ऋषि मुनियों आदि की आकृतियाँ भी हैं। चैत्यगृह में केवल एक प्रवेश द्वार है। मंडप के दोनों ओर प्रदक्षिणा मार्ग का पर पंक्तिबद्ध स्तंभ बनाए गए हैं। इस गुफा का पश्चिमी भारत के श्रेष्ठतम चैत्यगृहों की मूर्तियों में किया गया है।
का जो उल्लेख है, इस गुफा का पश्चिमी भारत के श्रेष्ठतम चैत्यगृहों की मूर्ति में उल्लेख, मूर्तियों में उल्लेख किया गया है, जो मानव रूप में प्रवेश द्वार, ताखों तथा एकात्मक स्तूप का पर उत्कीर्ण की गई हैं। ऐसा लगता है कि इन पर महायान का प्रभाव था। बाघ गुफाएँ, तो बाघ गुफाओं के बारे में हमने आपको पहले भी बताया था। अजंता की तरह से ही बाघ बाघ पहाड़ी मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है। यहाँ से नौ गुफाएं प्राप्त होती हैं जिनका समय भिन्न भिन्न है। इसमें इनमें कुछ गुप्तकालीन हैं। बाघ की गुफाएं भी बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। सभी भिक्षुओं के निवास के लिए बनाई गई ये बाघ गुफाएं हैं। पहला विहार नष्ट हो गया है, दूसरा सुरक्षित अवस्था में है जिसे पाण्डव गुफा कहते हैं। इसके मध्य एक चौकोर आंगन है जिसके बगल में कमरे बनाए गए हैं। बरामदे में ताखों पर मूर्तियां बनी हैं। तीसरी गुफा को हाथी खाना तथा चौथी गुफा को रंग महल कहा जाता है। इसकी दीवारों पर चित्रकारी मिलती है। शेष गुफाएं नष्ट हो गई हैं। बाघ की गुफा अपनी वास्तु से अधिक चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है। बाघ की जो गुफा है वो अपनी वास्तु से अधिक चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने गुप्तकालीन जो स्तूप एवं जो गुहा स्थापत्य कला उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। यदि हमारे वीडियो में आपको कोई कमी लगे तो आप कमेंट कर सकते हैं, आप हमें सुझाव दे सकते हैं। अतः बने रहें YouTube channel India old age पे।